अस्सलाम वालेकुम कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ हम सभी खैरियत से होंगे। मैं हूँ independent director Rabail from Oriflame Pakistan. आज मैं आपके साथ जो है बहुत ज़बरदस्त किस्म का जो है एक डेमो शेयर करूँगी जो कि है ये आई का आई का डेमो। मतलब ये जो डार्क सर्कल्स आपको नज़र आ रहे हैं, मैं आपको बताऊँगी कि कैसे आप इसको हाइड कर सकते हैं और नेचुरल मेकअप के थ्रू जो है आपको कैसे हाइड कर सकते हैं। इसके अलावा मैं एक किसी ने मेरे से कमेंट में जो है क्या कहते हैं ये वंडर लैश mascara आप देख सकते हैं, extra large wonder lash mascara के बारे में कहा था कि इसका रिव्यू शेयर करूं। सो मैं ये अप्लाई करके दिखाऊंगी। और साथ में जो हमारा काजल है, ये जो नया काजल आया है आप देख सकते हैं, दिवन का काजल जो कि ओरिफ्लेम की न्यू कैटलॉग में आया है जी, इसका भी रिव्यू आपके साथ मैं शेयर करूंगी। और आ, ये हमारा जो आई liner है, आई liner ये आप देख सकते हैं, ऑन कलर का आई liner, इसका रिव्यू भी आपके साथ शेयर करूंगी। तो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं कि आपने अपने जो डार्क सर्कल्स है वो कैसे हाइड करने हैं। सिंपल से ज़्यादा आसान मेकअप मैं बता रही हूँ, मतलब ज़्यादा मैं ख़ुद जो है वो मुशक्क़त में नहीं पड़ती। और ये बिल्कुल स्टूडेंट का मेकअप है, यानी कि स्टूडेंट जो है इसको रेगुलरली कर सकते हैं, मतलब स्टूडेंट मेकअप मैं आपको बता रही हूँ। सो ये मैंने लिया है हमारा ऑन कलर का concealer, ठीक है, इसका शेड है नेचुरल बेज। आपने क्या करना है, इसको आई के अराउंड ऐसे अप्लाई करना है, ठीक है। ये देखें, कर लिया। वैसे जब भी आपको मेरी लैशेस नज़र आ रही हैं, ये अल्लाह का करम है, आ, ये ओरिफ्लेम के मस्काराज यूज़ करने की वजह से है, वरना मेरी यकीन करें लैशेस इतनी रिच और थिक नहीं थी। अब माशाल्लाह इनका वॉल्यूम आ गया, पहले इतनी वॉल्यूमलाइज नहीं थी। सो ये देखें, ये जो डार्क सर्कल्स थे मेरे वो कितनी जल्दी जो है वो हाइड हो गए हैं। ये देखें, सिर्फ एक concealer लगाने की वजह से। लगा के आपने रिंग फिंगर के साथ इसको अच्छे से ब्लेंड कर लेना है। ब्लेंड आपने अच्छे से करना है। वैसे ये ब्लेंड होने में इतना आ, क्या कहते हैं टाइम नहीं लेता और ये बहुत आसानी से जो है ब्लेंड हो जाता है। सो आ, दोनों आइज़ का फ़र्क आपको नज़र आता होगा। ये मेरी आ, जिस पे मैंने कंसील किया है, ठीक है, आप देख सकते हैं, और ये मेरी डार्क सर्कल्स वाली है जी। सो, इसी पे जो है मैं आगे फर्दर जो है liner लगाऊंगी एंड mascara लगाऊंगी। तो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं liner से। liner जो है ये मेरे पास ऑन कलर का है, आप देख सकती हैं, ठीक है। इसको लगाने का आसान मेथड, मतलब कि सारे liner आसानी से ही लग जाते हैं, आपको बस थोड़ी प्रैक्टिस की ज़रूरत होती है। सो इसको जो है हम लगाते हैं, ठीक है।
लाइनर लगाने का आसान तरीका यही होता है कि आपने आ, लाइनर की टिप को मतलब कि ड्राई नहीं रहने देना। मतलब आपकी लाइनर की टिप पे लाइनर लगा हुआ हो तो ही ये सही से लग सकती है। अगर आप ड्राई लाइनर के ब्रश को आप अगर रब करेंगी तो इसका वो रिज़ल्ट नहीं आएगा। तो ये देखिए कितना क्विक जो है मैंने लाइनर लगा लिया है, ठीक है। और साइड से जो है आपने अगर इसकी शेप देनी है इसको, ठीक है, तो इसको सिंपल आप ऐसे कर लें। देखिए अब ये ड्राई हो रहा है ना, तो ड्राई आपने इसको दोबारा लाइनर लगा लेना, यानी कि आपने अपने लाइनर को ड्राई नहीं करना। ड्राई लाइनर जो है शेप ख़राब कर देगा। ये देखें लाइनर जो है खामोशी के साथ ही सही लगता है, इसलिए ज़रा मैं चुप कर गई हूँ। जी, ये अप्लाई कर दिया है मैंने oriflame का ऑन कलर आईलाइनर। और देखिए मैंने बिल्कुल वीडियो कट नहीं की और कितना क्विकली मैंने जो है अप्लाई कर लिया है। अब हम लगाते हैं ये oriflame का extra large wonder lash mascara, ये आपके सामने है। इसको लगाने का भी आसान तरीका यही है कि इसकी टिप को आपने, आप देख सकते हैं इसकी टिप जी, ये देखें आ, इसका जो ब्रश है ये ख़ास किस्म का ब्रश है जो कि बेंट है, ठीक है। आ, ये बेंट फॉर्म में है इसका ब्रश और ये यही इसका मतलब कि डिफरेंस है दूसरे ब्रश से और दूसरे मस्कारा से। मतलब अगर पूछे कि इसका डिफरेंट डिफरेंस क्या है दूसरे मस्कारा से, कैसे डिफरेंट है, तो मेन चीज़ ही यही है कि ये अपने ब्रश के डिज़ाइन के हिसाब से जो है वो डिफरेंट है। अगर ब्रश का डिज़ाइन डिफरेंट है तो इसका मतलब है कि ये आपको रिज़ल्ट भी थोड़ा सा डिफरेंट देगा। सो लगाने का मेथड वही है कि क्या करना है, टिप को थोड़ा सा ऐसे करना है। ये मैं ऐसे इसलिए कर रही हूँ, थोड़ी सी लैशेज़ को खोल रही हूँ और इसके बाद मैं इसको अपनी लैशेज़ को अपवर्ड शेप दूंगी। ये लैशेज़ को मैंने अपवर्ड शेप दी है और ये शेप मैंने इसलिए दी है क्योंकि मैंने कर्लर यूज़ नहीं किया। वैसे तो आप कर्लर भी यूज़ कर सकती हैं तो आपको और अच्छा रिज़ल्ट आएगा, लेकिन अगर आपके पास कर्लर नहीं है फिर भी आप मतलब कि मस्कारा लगाना चाहती हैं तो ऑब्वियसली वही सबका दिल करता है मस्कारा लगाने का। तो इसका तरीका ये है कि आपने ब्रश के साथ हल्का मस्कारा लेके ना आपने पहले उसको अपवर्ड कर्ल करना है। ये देखें, ये अपवर्ड कर्ल कर लिया था मैंने।
अब आप इसकी डबल कोटिंग कर लें, ठीक है? मस्कारा अगेन अप्लाई करके इसकी डबल कोटिंग कर लें। अब आपने अपनी टिप के ऊपर ब्रश को नहीं लगाना, अब आपने ब्रश के कॉर्नर पे, ब्रश के कॉर्नर पे आपने मस्कारा लगाना है, ठीक है? मस्कारा वो जो जेल फॉर्म है वो आपने लगानी है। अब आप रिज़ल्ट देखिएगा, ये देखें आपके सामने बिल्कुल रिज़ल्ट है, मैंने वीडियो कट नहीं की। ये देखें, यही इसका बेनिफिट है एक्स्ट्रा लार्ज मस्कारा का। अब नीचे अप्लाई कर लेंगे। जी। सो uh, ये मैंने जो है मस्कारा अप्लाई कर लिया है, ठीक है। और अब मैं जो है यहाँ पे अप्लाई करती हूँ, वो है ये काजल, ठीक है। सिंपली काजल को, काजल जो है ना मुझे ऐसा लगता है नॉन समझ है, ये इतना ज़्यादा समझ नहीं होगा, यानी कि फैलेगा नहीं। लगाने में थोड़ा सा हार्ड है, मैंने इसको पहले भी यूज़ किया हुआ है। और ये इस चीज़ की मतलब कि ये डिनोट करता है कि ज़्यादा जल्दी समझ नहीं होगा, बस जहाँ पे आपने लगाया है वहीं पे ठहरा रहेगा। सो ये है मेरी, आप देख सकते हैं कितना क्विक रिव्यू दे दिया, आठ मिनट में मेरी एक आई तैयार हो गई है। अब सेकंड आई जो है आप देख सकते हैं before and after. So this is before and this is after. उम्मीद करती हूँ आपको ये मेरी वीडियो।